हाँ गाइस, सही समझे हो आप। आप अपने YouTube short channel को 18 घंटे में ही आपको Monetize करा सकते हो। तो कैसे आपको अपने चैनल को Monetize कराना है ये तो मैं आपको बताऊंगा ही, बट उससे पहले क्या-क्या चीज़ें YouTube check करता है चैनल को Monetize कराने से पहले, वो आपको सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Monetize का हर एक स्टेप मैं आपको बड़े ही आसानी से समझाऊंगा, मगर उससे पहले आपको ये भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि youtube channel आपके चैनल को कब Monetize नहीं कर। मान लीजिए आपने किसी का वीडियो डाउनलोड किया YouTube से एंड उसकी वीडियो को डाउनलोड करके अपने चैनल पर रीपोस्ट कर दिया, तो क्या ऐसे में आपका चैनल को Monetize करेगा? तो मेरी मानो तो नहीं करेगा। ऐसे में आप चाहे ना गाइस 10 मिलियन का वॉच टाइम कवर कर लो, या आप 20 मिलियन का वॉच टाइम कवर कर लो, या अगर आप 4000 घंटे का वॉच टाइम अगर कंप्लीट कर लेते हो, या आप 1000 सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट कर लेते हो, तो भी आपके ऐसे में कोई भी फायदे नहीं होने वाले। तो ये बात तो आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब देखो, अभी के टाइम में अगर आप अपनी वीडियो बनाते हो एंड किसी का कंटेंट उठा करके अपनी वीडियो में थोड़ा-थोड़ा, ज़्यादा नहीं सिर्फ थोड़ा सा यूज़ करते हो, तो क्या ऐसे में आपको YouTube आपका channel monetization अप्रूव करेगा? तो मेरी मानो तो गाइस अभी के टाइम में ये स्ट्रिक्टली अभी मना है, आप नहीं कर सकते, क्योंकि अभी के टाइम में YouTube ने ये क्लियरली बोला हुआ है कि अगर आप किसी की वीडियो को यूज़ कर रहे हो तो आप ऐसा यूज़ करो कि उसका वीडियो को आप उठा करके अपनी वीडियो में डाल दो, मगर ऐसा होना चाहिए कि हमें भी समझ में ना आए कि आप उसकी वीडियो को अपनी वीडियोस पर यूज़ कर रहे हैं, यानी कि आपको पूरा पूरी वॉइस ओवर कर देना है। उससे ऐसा होना चाहिए कि अगर दूसरा का भी वीडियो रहे तो वो आपका लगना चाहिए। एंड कोशिश करो आप लोग कि अपनी वीडियोस पे फेस दिखा करके ही वीडियो बनाओ। इसके लिए अगर आप चाहे तो ग्रीन स्क्रीन को भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब जानते हैं हम लोग कि YouTube क्या-क्या चीज़ें चेक करता है मोनेटाइजेशन अप्लाई के टाइम में। तो सबसे पहला, YouTube आपके वीडियो के अंदर सबसे पहले क्या चेक करता है? तो YouTube क्या करता है कि आपके 2-3 दिन के अंदर जो न्यूएस्ट वीडियो होते हैं उसे आपका चेक करता है। सेकंड, आपने वॉच टाइम कहाँ से कलेक्ट किया? सपोज आपने शॉर्ट पे एक वीडियो डाला एंड वो अचानक से चल जाए अच्छा खासा, तो मैं आपको ग्राफ में समझाता हूँ। जैसे कि आपका वीडियो जो है एकदम डाउन चल रहा था, फिर अचानक से आपका जो ग्राफ का रेशियो है ये ऊपर उड़ जाए, आपका वीडियो में वॉच टाइम आ जाए, यानी कि आप 3000 घंटा एक्स्ट्रा पा लो या आप अगर 4000 घंटा एक्स्ट्रा पा लिए, तो ये YouTube चेक करेगा कि आपको जो ये 3000 घंटे का जो वॉच टाइम मिला है या 4000 घंटे का जो वॉच टाइम मिला है, तो ये आपको कहाँ से मिला है। ये YouTube डेटा को आपका कलेक्ट करने की पूरे अच्छे तरीके से कोशिश करता है। ये चेक करने के बाद में YouTube आपका ये तीसरा चीज़ को भी चेक करता है। तो अब वो क्या है, तो आपने जो वीडियो इतने सारे बनाए हैं उसमें से जो मोस्ट पॉपुलर वीडियोस होते हैं उसे YouTube चेक करता है। अब अगर आप अपने खुद के कंटेंट पे वीडियो बनाते हो YouTube पे, तो आपको इन सब चीज़ों को भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको इग्नोर मानना है टोटली इन सब चीज़ों को। अगर आप अपने वैल्यूएबल कंटेंट बनाते हो YouTube पर एंड सारे के सारे वीडियोस आपके फेस कैम से हैं, तो आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
आंख बंद करके अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर दो। 18 से 24 घंटे के अंदर आपका जो चैनल है वो मोनेटाइजेशन अप्रूव्ड हो जाएगा। तो मैंने अप्लाई करना तो आप लोग को सिखा दिया, अब आप लोग को इस पे रेगुलर रहना है। आप जिस कंटेंट पे वीडियो बनाते हो आपको उसी में अपनी वीडियोस को भी डालना है। अब आप लोग इसमें गलतियां क्या करने लग जाते हो, जैसे ही आपका चैनल मोनेटाइजेशन अप्रूव हो जाता है उसके बाद आप लोग क्या करते हो कि अदर कंटेंट पे वीडियो डालने लग जाते हो। तो उससे होता क्या है कि आपके चैनल पर स्ट्राइक वगैरह आने लग जाते हैं। और अगर आप मोनेटाइजेशन के बाद भी रीयूज कंटेंट वगैरह भी करते हो तो उससे भी आपका जो चैनल है वो डीमोनेटाइज भी हो सकता है। तो आपको अपना ही कंटेंट को अपलोड करना है, इस बात का आपको ज़रूर से ध्यान रखना है गाइस। तो I hope आप लोग को सारा कुछ समझ में आ गया होगा। एंड वीडियो के इतने दूर तक अगर आ ही गए हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक करते ही जाना। एंड मैं मिलता हूँ आप लोग से किसी और सी नई सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.